हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम विचार करेंगे कि SIP में Profite चाहिए तो क्या करना चाहिए। अगर आपको SIP में Profite चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगाना चाहिए, SIP को ज़्यादा टाइम देना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि आपको पहले तो अपना टारगेट डिसाइड कर लेना है कि आपको कितने समय में पैसे की आवश्यकता है, तभी आप अपनी SIP की शुरुआत करें। फंड सिलेक्शन आसान हो जाएगा, आपके रिटर्न ज़्यादा आएंगे। मान लीजिए आप चाहते हैं कि हमको 30 साल के लिए SIP करनी है और 2 साल बाद ही आपने डिसकंटिन्यू कर दिया। देखिए, SIP का मेन फैक्टर्स होता है जो रिटर्न देता है, रुपी कास्ट एवरेजिंग, कंपाउंडिंग। इसमें जो है आपका कोई फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, चाहे म्यूचुअल फंड हो चाहे शेयर ट्रेडिंग हो, एक तरह से व्यापार है। अगर व्यापार में आप टाइम दे, देते हैं, सिंसियरली वर्क करते हैं तो आपका प्रॉफिट होता है। उसी तरह से म्यूचुअल फंड या जो है आप क्या कहते हैं SIP में पैसा लगाते हैं, चाहे SIP के द्वारा लगावें या वन टाइम लगावें या शेयर मार्केट में करते हैं, आप टाइम दे रहे हैं और अपनी जो है पढ़ लिख करके जो है नॉलेज लेकर के मार्केट के लगा रहे हैं पैसा, तो आपका रिटर्न आएगा। या तो खुद स्टडी करें या कोई आपका एडवाइज़र होना चाहिए। अगर आप सोचते हैं कि हम एडवाइज़र भी नहीं किसी को अपना बनाएंगे और हम स्टडी ही नहीं करेंगे, खाली ऐसे ही पैसा लगा लेंगे और हमारे रिटर्न आ जाएंगे, तो आप ये मान चलिए कि 100 में से 99% लोगों के गोल अचीव नहीं होते हैं। क्योंकि जब उन्होंने देखा कि हाँ हमारा जो है, उन्होंने डिसाइड किया कि हमको 30 साल के लिए SIP शुरू करनी, दस हज़ार रुपये की SIP शुरू किया और 10 साल बाद उनकी कोई प्लानिंग बन गई, पता चला कि जितना पैसा जमा हुआ 12 लाख रुपए जमा हुआ, उसकी 24 लाख रुपए वैल्यू है, तुरंत उसको पैसे को विड्रा कर लेंगे। और यही चीज़ अगर मान लीजिए आपने डिसाइड कर लिया हमको 30 साल में जो है 8 करोड़ रुपए चाहिए, एट सी आर, उसके लिए कितने अमाउंट की SIP, आपने दो चीज़ें डिसाइड कर ली, एक तो अमाउंट, दूसरा जो है समय। तो दोनों में से जो पहले कंप्लीट होगा उसमें आप जो है बाहर आएंगे। ये नहीं कि आपका टारगेट तो कंप्लीट हो गया लेकिन समय नहीं कंप्लीट हुआ, आप वेट कर रहे हैं, तो जब आपका टाइम पूरा हुआ, आपकी SIP का पता चला मार्केट बेरिश मोड में आ गई, तो आपका लॉस हो जाएगा। इसलिए दोनों में से दो चीज़ सब, जो चीज़ सबसे पहले आपकी कंप्लीट हो उसको जो है आप अपना जो है सेफ मोड में आ जाएं। देखिए, साधारण तौर पे देखा जाए अगर कोई एसआईपी कर रहा है तो हम 15 साल के ऊपर का कैलकुलेशन बता रहे हैं। आज आप दस हज़ार रुपये की कोई एसआईपी पर मंथ कर रहा है, दस नहीं पाँच हज़ार ले लेते हैं। दस हज़ार को कई लोग सोचते हैं कि कैसे किया जाएगा। अगर पाँच हज़ार रुपये या दस हज़ार दस हज़ार ले लेते हैं, कैलकुलेशन के लिए आसानी हो जाएगी। दस हज़ार रुपये की कोई एसआईपी कर रहा है, पंद्रह परसेंट का हम रिटर्न मान लेते हैं और पंद्रह साल के ऊपर, पंद्रह साल या उससे ऊपर चलेंगे तभी पंद्रह परसेंट रिटर्न आएगा। या दस साल में मान लीजिए हमारा जो है क्या रिटर्न आएगा, पंद्रह साल तक अगर कोई अपनी एसआईपी चला रहा है दस हज़ार रुपये की, तो कितना पैसा जमा होगा उसका, अट्ठारह लाख रुपए जमा होगा और उसको मिलेगा जाकर के नियर अबाउट पंद्रह परसेंट के हिसाब से सिक्सटी वन लैक्स। जितना जमा हो रहा पैसा उसका थ्री टाइम फाइव टाइम से साढ़े तीन गुना से ज़्यादा पैसा उसको मिलेगा। इसी तरह से अगर बीस साल कर रहा सेम अमाउंट चौबीस लाख रुपए जमा होगा और मिलेगा जाकर के one point three two C R, एक करोड़ बत्तीस लाख रुपए उसके हाथ में होंगे अगर जो है बीस साल। पच्चीस साल में उसका जमा होगा तीस लाख रुपए और वैल्यू हो रही टू पॉइंट सेवन फाइव, यानी कि जितना पैसा जमा हो रहा पंद्रह से बीस साल में मिल रहा था, पच्चीस साल में उसका जस्ट डबल मिल रहा है। बीस साल में इनको मिल रहा था one point two three two C R, अब मिलेगा कितना टू पॉइंट सेवन। अगर यही इन्होंने तीस साल के लिए कर दिया, टाइम है इनके पास, तो जमा होगा छत्तीस लाख रुपए, जिसकी वैल्यू होगी फाइव पॉइंट सिक्स थ्री करोड़। पैंतीस साल में तो गेस करिए कितना होगा। आप देख रहे हैं कि जब बीस साल के बाद से उसका लगभग डबल होता चला जा रहा है। अगर तीस साल के लिए करेंगे, पैंतीस साल में इनका जमा होगा बयालीस लाख रुपए। टाइम ज़्यादा है, बयालीस लाख रुपए जमा हो रहा है। आज हो सकता है अमाउंट ज़्यादा लगे, उसके बाद अमाउंट ज़्यादा नहीं लगे। इसकी वैल्यूएशन होगी eleven point four one C R, ग्यारह करोड़ इकतालीस लाख रुपए, यानी कि मोटा मोटा आप ये मान चल सकते हैं कि साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए। साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए की वैल्यू उस समय भी होगी जो आज एस I P दस हज़ार की दे रहा है, तो साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए जो है, चाहे जिस तरह जितना चेंज हो जाए इन्फ्लेशन के हिसाब, चाहे जिस तरह से उसके लिए उसकी वैल्यू ऐसी ही रहेगी। तो ये तो हमने चर्चा किया कि एस I P में ज़्यादा टाइम देना चाहिए, उसी हिसाब से फंड सिलेक्शन भी आपको करना है। ये नहीं कि आपने सोचा कि हमको जो है बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल के लिए चलानी है पॉलिसी, अपनी एस I P चलानी, और आपने क्या किया, लो ड्यूरेशन या कारपोरेट बॉन्ड्स वगैरह में पैसा लगा दिया।
आपको पैसा इंस्ट्रूमेंट में, ऐसे इंस्ट्रूमेंट में लगाना है कि जो आपके समय के अनुसार रिटर्न दें और इन्फ्लेशन को बीट करें। ये नहीं कि इन्फ्लेशन आपके रिटर्न को बीट करते चले। इन्फ्लेशन का मतलब ये हो महंगाई दर, कि आज हम जो सामान खरीद रहे हैं वो एक साल बाद अगर सात परसेंट के हिसाब से माने तो एक सौ सात रुपये मिलेगा, वन जीरो सेवन। इसी तरह से तीस साल बाद उसकी क्या वैल्यू होगी, तो सात परसेंट के बजाय हमारा जो रिटर्न आवे इन्वेस्टमेंट पे वो उससे ज़्यादा ही आवे, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट। पंद्रह परसेंट का हम एवरेज रिटर्न मान चलते हैं कि आएगा। मार्केट उतार चढ़ाव होता है, इसमें एक तरह से मार्केट नहीं चला चलता है, रिटर्न की गारंटी नहीं है, लेकिन आपके पैसे की गारंटी है, पैसा आपको मिलेगा। आपने एक लाख रुपए जमा किया, दस साल बाद आपको जो है ये गारंटी कहीं नहीं मिलेगी कि तीन लाख रुपए मिलेगा। हो सकता है वो चार लाख भी हो जाए, पाँच लाख हो जाए, हो सकता है कि वो डेढ़ लाख हो या जो है अस्सी हज़ार भी हो, अगर बहुत बैरिश टाइम हो, लेकिन आपका पैसा मिलेगा, इस बात की गारंटी है। इस बात की गारंटी सेबी और एमफी दोनों देते हैं कि अगर मान लीजिए कंपनी बंद हो रही, दूसरी कंपनी उसको टेक ओवर कर लेगी। 98% पैसा मार्केट में लगा होता है। अब दो लोगों ने हमसे प्रश्न पूछे हैं। पहला प्रश्न आया है कि मंगेश बो, बोस जी का SIP में 50 लाख में कितना टैक्स आएगा। देखिए मंगेश जी, हम ये मान के चल रहे हैं कि आपने SIP शुरू की है और उसमें 50 लाख रुपए का गेन आ रहा है, 50 लाख रुपए रिटर्न बन रहा जब भी आप निकाल रहे हैं 15 साल 10 साल बाद, तो उसमें सबसे पहले आप क्या, और ये SIP आपकी 31 जनवरी 2018 के बाद शुरू हुई है, उसके पहले वाले में थोड़ा सा चेंजेज ये हो जाएगा, या 31 जनवरी 2018 को जो आपकी SIP की वैल्यू है वो नोट डाउन कर लीजिए। और जब आप पैसा विड्रा कर रहे हैं 50 लाख, हम मान चलें कि आपने एक मार्च एक फरवरी 2018 को शुरू किया, आपकी SIP 20 साल चली, 20 साल में आपका जमा हुआ दो लाख चालीस, चौबीस लाख रुपए, चौबीस लाख रुपए जमा किया, 50 लाख रुपए आपको मिल रहा रिटर्न टोटल मिल रहा है, तो आपका गेन कितना हुआ 26 लाख रुपए। और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो है इक्विटी में 1 लाख रुपए तक एग्जम्प्ट होता है, चौबीस में से छब्बीस में से 1 लाख और माइनस कर दिए, क्योंकि 26 लाख रुपए आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, बचा आपके पास 25 लाख रुपए। 25 लाख का 10% निकालिए, जो होगा जाकर के 2.5 लाख रुपए, 2.5 लाख पे 4% और जोड़ लीजिए, ये आपका टैक्स बने जाकर के, इतना आपको टैक्स जमा करना होगा। आप चाहे जिस स्लैब में आ रहे हैं, अगर नॉर्मल देखा जाता आप चाहे जितने कम से कम स्लैब में आते 30% तब भी पहुंच जाते। तो ये तो आपका मैंने टैक्स कैलकुलेशन बता दिया, हो सकता है कि सभी लोगों को समझ में भी आ गया हो। दूसरा व्हाट्सएप के द्वारा एक प्रश्न पूछा गया है कि 20 साल में इनको जो है 50 लाख रुपए चाहिए, कितने अमाउंट की SIP करें।
अगर ये जो है तीन हज़ार सात सौ अड़सठ, यानी कि अगर राउंड फिगर मान के चले अड़तीस सौ रुपये की एक एसआईपी करते हैं तो 20 साल में इनका गोल बड़ी आसानी से पूरा हो जाएगा। इसके लिए कोई स्मॉल कैप या जो है large and mid cap fund का सिलेक्शन कर सकते हैं, या दो फंड्स में जो है अपना पैसा डिवाइड कर सकते हैं दो जगह की, जिससे असेट एलोकेशन भी हो जाएगा। जिन लोगों ने अभी तक वीडियोज़ को, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।